चारु धामों में से एक महत्वपुन धाम बाबा केदरनाद के पट छे महीनों के लिए बंध हो जाएंगे लेकिन इन छे महीनों में मंदिर के अंदर क्या क्या होता है शायद ये आपको किसी ने नहीं बताया होगा आईए आज धर्मा लाइफ पर हम आपको बताते हैं तो चलिए जाके जरा केदरनाद के बंध पटों के उस पार सबसे पहले बात करते हैं इसकी अखन जोद की अखन जोद का मतलब होता है वो जोद चो कभी भी बंध नहीं होती या बूचती रही तो ऐसे में 6 महिने तक बंध रहने वाले केदरनाद मंदिर में क्या होता है इस मंदिर के पट बंध होने के बाद भी यहाँ पर 6 महिनों तक अखन जोद जलती ही रहती है जिसकी पीछे के कारण के बारे में आज तक कोई नहीं जान पाया है अब बताते हैं आपको एक और अनोखी बात इस मंदिर के बारे में ऐसा कहा जाता है कि बाबा केदरनाद की दर्शन के लिए देवता भी इंतजार में रहते हैं आखिर में आपको यह जान कर अच्छंबा होगा कि मंदिर के कपाट बंध होने के बाद भी यह साफ सुत्रा देशन रहता है और एक जाला तक नहीं लगता इस बात को व्यग्यानिक भी नहीं जान सके हैं कि ऐसा क्यों होता है तो क्या आपको पता थे के दर नाथ की बाते कमिंट सेक्षन में लिखकर हमें जरूर बताए और ऐसी और धार्मिक और ज्यान वर्दिक बातों के लिए दे माले.